अर्थ कारिपालिका का अर्थ कारिपालिका का मैंने अर्थ बताया जो लागू करने का कारिकरे जो एग्जेक्यूट इंप्लिमेंट करने का कारिकरे मोटे तोर पर सरकार की उस शाखा को हम कहते हैं जो बीच में मैंने बताई जो विधान मंडल या विधाई का द्वारा बनाए गए कानून और नीतियों को लागू करने की जिम्मेदारी लेती है उसके लिए उत्तरद आई है नीतियों को लागू करना व्यापक अर्थों में अदि हम बोलें तो कारेपालिका में वे सभी कर्मचारी भी होते हैं जो प्रशासनिक कारे करते हैं administrative work करते हैं दूसरे शब्दों में राष्ट पती और प्रधान मंत्री से लेकर गाओं का ग्राम सेवक तक कारेपालिका में शामिल होता है राष्ट पती और प्रधान मंत्री से लेकर अंतिम जो कर्मचारी है सरकारी चाहे वो सरकारी प्यून ही क्यों नहों चाहे वो ग्राम सेवक ही क्यों नहों ये सब उस प्रशासनिक कारेपालिका का अंग है जो सरकार का दूसरा अंग कहलाता है यदि हम इसको संकुचित अर्थ में देखें अभी तो हमने व्यापक अर्थ में समझा कि कारेपालिका क्या है संकुचित अर्थ में कारेपालिका का अर्थ शासन का प्रधान और उसका मंत्र मंदल और था चुने हुए लोग जो कारेपालिका में है प्रधान मंत्री और उनके मंत्र मंदल के लोग चुने हुए लोग है जनता के द्वारा चुने जाते हैं वोटिंग के द्वारा मतदान के द्वारा चुने जाते हैं तो ऐसे चुने हुए लोगों से जो कारेपालिका का निर्माण होता है वह कारेपालिका संकीन परिभाशा के ताहथ उसे हम राजनैतिक कारेपालिका कह सकते हैं. क्योंकि वो राजनेतिक तरीके से उनका चैन होता है राजनेतिक कारिपालिका सरकार से सम्मंदित है जिनको जन्ता प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कुछ निश्चित समय के लिए चुनती है चुनाव होता है, मतदान के जरी उनका चैन होता है तो ये हो गया कारेपालिका का एक अंग संकीर मानू जैसे उधारन के लिए हम बात करें तो भारत के राश्पती भारत के प्रधान मंत्री ये सब क्या जनता के से चुन के आते हैं चाहे प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा चुने जा रहे हो या अप्रत्यक्ष रूप स सचाई ये पर तथ ही ये है कि इनका चेहन जनता द्वारा होता है वो कहला है राजनेतिक कारेपालिका चुनाओ हारेंगे या विधाईका के अंदर विश्वास मत प्रात नहीं कर पाएंगे तो पद से अपने आप हटा दिये जाएंगे हट जाएंगे इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे कि ये क्या है इनका इन राजनेतिक कारेपालिका का संसत से क्या तालुकात है जिसके ताथ अभी मैंने कहा कि चुनाओ हारने पर मंतरी प्रान मंतरी आदि को अपने पत से हटना पूसा है इसके पहले मैंने आपको बताया था कि विधाई का कारेपालिका को नियंतरित करती है इसी प्रकार कारेपालिका भी विधाई का को नियंतरित करती है इसका आर्थ ये हुआ कि इनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो दोनों में हैं दोनों अर्थात विधाईका का भी अंग हैं और कारेपालिका का भी अंग हैं राष्ट्रपती दोनों का हिस्सा है ऐसे ही मंत्री मंडल और पधान मंत्री भी कारेपालिका और विधाईका दोनों का हिस्सा होते हैं दोनों में ही रहते हैं और इसलिए कहा जाता है कि जिस समय विधाईका के अंतरगत विधाईका में राष्ट्रपती या पधान मंत्री या मंत्र मंडल के लोग किसी कारण वश पराजित हो जाएं या तो चुनाव हार के या अविश्वास प्रताव के बलपर या एक महा भी योग होता है उसके आधार पे तो उन्हें पद से हटा दिया जाता है या पद से हट जाते हैं ये हो गया कारेपालिका का संकीन अर्थ और आजनैतिक कारेपालिका अब यदि हम राज कारेपालिका की व्यापक परिभाशा लें व्यापक अर्थ में लें तो इसके अंतर का सरकार के वे सभी अंग आते हैं जो व्यवस्थापि का द्वारा बनाएगे कानूनों को क्रियानवित करते हैं वे सभी अंग जिनका काम कानूनों का क्रियानवन है वे सभी लोग इसमें आते हैं किवल राजनतिक कारिपालिका ही नहीं बाकी अन्य भी इसमें राजनतिक कारिपालिका के साथ सरकारी कर्मचारी जैसा मैंने बताया और इसलिए सरकारी कर्मचारियों को हम इस्थाई कारेपालिका कहते हैं क्यों? क्योंकि सरकारी कर्मचारी जो होते हैं वह वे लोग चिनाओं की प्रक्रिया से नहीं आते वे लोग नौकरी पाने की विविन अहरताओं को पूरा करने पर इस्थाई रूप से नौकरी पाते हैं कुछ मामलों में 62 कुछ मामलों में 65 रष तो उसकी एक आई-उसीमा है ये लोग चुनाओं के अधार पर नहीं आते सरकारी करमचारी एक्यस वर्ष की उम्र के बाद उनका नोकरी में चैन होता है तो वो तब तक सरकारी करमचारी बने रहते हैं जब तक कि रेटायर नहीं हो जाते, जब तक कि उन पर किसी आरोप के आधार पर उनको निकाला नहीं जाता, आधी आधे. औस तन एक सरकारी कर्मचारी लगवक तीस वर्ष कारे करता है, सरकारी नौकरी में विभिन पदों पर, पदों नती पाते हुए वह कारे करते रहता है, इस पदों नती के दौरान वह सरकारी कर्मचारी बना रहता है, और इसलिए वो स्थाई है, चूंकि ये लोग स्थाई है इसलिए इसे कहेंगे हम इस्थाई कारिपालिका राजनातिक कारिपालिका अस्थाई है क्योंकि राजनातिक कारिपालिका से जुड़े हुए लोगों का चैन जनता चिनाओं से करती है और चिनाओं का काल होता है सामान्य स्थिती में राजिनेतिक कारिपालिका के सदस्यों का चैन पांच वर्ष के लिए होता है का चैन मतलब मतदान के अधार पर उनका चिनाओं पांच वर्ष के लिए होता है अधिक्तम कारिकाल पांच वर्ष एक बार में इस पर हम और विस्तार से आगे चर्चा करेंगे पर आप जान लें कि राजनेतिक कारेपालिका का कारेकाल सीमित होता है अस्थाई होता है उसके खिलाफ उसके ठीक उल्टा प्रशासनिक कारेपालिका का कारेकाल अस्थाई होता है उसकी एक बहुत लंबी आयू होती है, उसका बहुत लंबा काल होता है, इस थाई रूप से वो लोग पदस्त होते हैं, तो जब हम इस थाई कारेपालिका की बात करते हैं, तो उसमें कौन लोग आते हैं? सरकारी कर्मचारी, और जैसा मैंने कहा ग्राम सेवक स्तर तक के लोग उसमें राते हैं, इसकी शुरुवात कहां से करें? जदी नीचे के स्तर पे ग्राम सेवक, तो सर्वोच स्तर पे कैबिनेट सेकरेटरी, मुख्य सचिव, विभागी सचिव, सचिव, निर्देशक, उपनिर्देशक, सहायक, लिपिक, प्यून, ये सब हैं, ये सभी कर्मचा देखते होंगे सरकारी नौकरी के, उसमें योगिता पुछी जाती है, शमता देखी जाती है, परिक्षा और इंट्रिव्यू के आधार पर और फिर उनको उनका सेवा काल रहता है, इनके जो कारिकाल हैं, और इनका जो वेतन है, और इनकी जो नौकरी है, इसका चुनाओं स कुछ लेना देना नहीं, चुनाओं के परणाम कुछ भी रहें, लोक सभा, राज्य सभा, विधान सभा, चुनाओं के परणाम कुछ भी रहें, किसी भी दल के पक्ष में जाएं, वे परणाम, ये जो कर्मचारी हैं, स्थाई बने रहते हैं, एक और जहां ये लोग बने रहने के कारण ये लोग चिनाओं नहीं लड़ सकते अर्थात सरकारी कर्मचारी चिनाओं नहीं लड़ सकता चिनाओं में उम्मीदवार नहीं बन सकता लोक सभा का उम्मीदवार बिधान सभा का उम्मीदवार ग्राम पंचायक का उम्मीदवार सरकारी नौकरी में रहत उसे गैर राजने तिक ही रहना होगा और यदि उसे चिनाओं में खड़े होने की इच्छा है चिनाओं में उम्मीद्वारी पेश करने की इच्छा है तो उसे सरकारी नौकरी से इस्तीफा देना होगा और उसके बाद फिर वो राजनेतिक कारिपालिका की गतिविदियों में शामिल हो सकता है पर दोनों एक साथ नहीं कर सकता ये अंतर हो गया स्थाई और अस्थाई कारिपालिका में स्थाई कारिपालिका राजनीतिक कारिपालिका के सलाहकार के रूप में कारिकरती है स्थाई कारिपालिका राजनीतिक कारिपालिका के आदेशों को क्रियानवन करने में पूर्ण सहयो करने के लिए बाध्य है राजनेतिक कारेपालिका के आदेशों को इस्थाई कारेपालिका क्रियानवित करने के लिए बाध्य है उसके सलाहकार के रूप में तो काम करती है उन्हें सुझाओ तो देती ही है सचेव मुख्य सचेव आदि सुझाओ देंगे लेकिन अंततर राजनेतिक कारेपालिका का जो रवया होगा उसके अनिसार वे इनको लागू करने के बादिता भी रखते हैं ये बखुवी समझने के बाद कि कारेपालिका के भी दो अंग हैं और दोनों अंगों के अंतर को समझने के बाद कारेपालिका के दोनों अंगों के अंतर को समझने के बाद अब हम थोड़ा जानें कि कारेपालिका होती कितने प्रकार की है कारेपालिका भी अलग-अलग प्रकार की है और कारेपालिका से माइने है मेरा सरकार का वो दूसरा अंग जिसको हम executive कहते हैं हर देश की कारेपालिका होगी हर देश की विधाई का होगी हर देश का नयापालिका होगा लेकिन विविन देशों में इन तीनों के बीच के संबंद अलग-अलग है और चूकि तीनों के संबंद अलग-अलग हैं इसलिए तीनों अंगों की प्रकृति भी अलग-अलग है कहीं कारेपाली का ज्यादा हावी है कहीं पर नयापाली का हावी है कहीं विधाई का हावी है कई जगे ये तीनों ही किसी एक व्यक्ति में सीमित हैं या किसी एक संस्था में सीमित हैं आदी आदी सभी देशों में एक तरह की कारेपाले का होगी ये संभाव नहीं है आपने अमेरिका की राष्टपती के बारे में सुना है यदि हम सर्थरी नजर पे अखबारों को देखें तो हम पाएंगे कि अमेरिका की बात करते हैं तो हमेशा वहां राष्टपती का नाम आता है राष्टपती के बयान आते हैं और ऐसा लगता है वहां की सरकार यानि राष्टपती वहां प्रधान मंत्री का नाम हमने कभी नहीं सुना क्योंकि वहां पद वहां है ही ऐसी स्थित में वहां की कारेपालिका अलग होगी उसके दाइरे अलग होगे उसके काम अलग होगे लेकिन वो द्यश्य होगा कारिपालिका का लागू करना इंग्लेंड की अधी बात करें तो इंग्लेंड की को जो मुख्य इंग्लेंड का जो हेड होगा वो कौन है Queen Elizabeth वहां की रानी इंग्लेंड की मुख्या वहां की रानी Queen Elizabeth लेकिन इंग्लेंड के बारे में हम बारम बार वहां के प्रधान मंत्री के बयान सुनते हैं Mr. Boris Johnson इंग्लेंड में रानी मुख्या है लेकिन बयानात या सरकार की बात जब होती है तो प्रधान मंत्री Boris Johnson का नाम आता है बारम बार अमेरिका की जब बात करते हैं तो वहां पर प्रधान मंत्री का नाम नहीं रानी राजा भी नहीं वहां पर राष्टपती का नाम आता है जो बिडन वरतमान में वहां के राष्टपती हैं अमेरिका के राष्टपती की शक्तियां और कारे भारत के राष्टपती की शक्तियों से बिलकुल अलग हैं ये आपको इस बात से उस्पष्ट हो जाएगा कि समाचार पत्रों में टेलिविजन में चैनल में अमेरिका के राष्टपती का चेहरा बार बार सामने आता है भारत के संबन्द में राष्टपती का नहीं बलकि भारत के प्रधान मंत्री का चेहरा आता है अमेरिका में तो प्रधान मंत्री हैं ही नहीं पर भारत में राश्ट्रपती भी है राश्ट्रपती का स्थान कुछ अलग है हमारे हाँ उसकी तुलना में हमारे हाँ प्रधान मंत्री सरकार में ज्यादा हावी है हमारी प्रणाली में हमारी कार प्रणाली में उनका ज्यादा महत्व है तो इसलिए अमेरिका के राश्पती की शक्तियां और उनके कार भारत के राश्पती की शक्तियां और उनके कार से अलग है वैसे इंग्लेंड की वहारानी अलिजबेट नेपाल के राजाओं से बिलकुल अलग है नेपाल में राज तंत्र था पर राज तंत्र होते हुए वहां भी राजा मुखिया थे लेकिन मुराजा का स्थान वो नहीं था जो इंगलन में क्वीन का स्थान है या रानी का स्थान है फ्रांस की बात करें तो भारत और फ्रांस दोनों ही देशों में प्रधान मंत्री है भारत और फ्रांस दोनों ही देशों में प्रधान मंत्री है लेकिन भूमिका हैं दोनों की अलग-अलग दोनों के महत्ता अपने अपने देश की शासन प्रणाली में अलग-अलग आखिर ऐसा क्यों है? क्या कारण है? ये कारिपालिका के विविन प्रकारों के कारण है अमेरिका वहां की प्रणाली को जिसमें राष्ट्रपती मुखिया है अध्यक शात्मक व्यवस्था कहते हैं क्या व्यवस्था कहते हैं? अध्यक शात्मक व्यवस्था तो अमेरिका के प्रणाली को अध्यक शात्मक व्यवस्था और वहां जो सारी शक्ति है वो वहां के राश्पति में कारेकारी शक्ति में से हम कहेंजे वो राश्पति कैनेडा की प्रणाली के राश्पति संसदी लोगतन प्रणाली अज़ट शात्मत नहीं संसदी लोगतन प्रणाली प्लस समवैधानिक राजतन यह एक अलग प्रणाली है इतके बारे में हम विस्तार से नहीं जाना चाह रहे हैं पर आपको मालूम होना चाहिए कि विविन देशों की राजनातिक प्रणालिया या विविन देशों की कारेपालिका का दायरा कारेपालिका का कारेखेत्र अलग-अलग है इस सब का अर्थ कारेपालिका का एक ही है सभी जगा एक्जेक्यूट करना लागू करना लेकिन सीमाई अलग हैं शक्तियां अलग हैं तो केनरा की जब बात करें तो संसदी लोग तंत्र है पार्लामेंटरी और सम्वैधानिक राज तंत्र भी है वहां का मुखिया कौन? इंग्लेंड की महारानी वहां की मुखिया है सम्वैधानिक राज तंत्र के तहत कैनेडा की मुखिया इंग्लेंड की महारानी है कैनेडा स्वतंत्र देश है एक स्वतंत्र देश रहते हुए कैसे इंग्लेंड की महारानी वहां की मुखिया है इसका अध्यान हम किसी अन्य अध्याय में करेंगे फिलहाल हम यह समझ लें जान लें कि महारानी अलिजबेट अफ इंग्लेंड वो उस राज्य की प्रधान है और इसलिए चमवेधानी के राज्यतंतर की बात होती है लेकिन सरकार का प्रधान कोई और है राज्य की प्रधान अलिजबेट इंग्लेंड की महारानी लेकिन सरकार का प्रधान प्रधान मंत्री और चुकि सरकार का प्रधान प्रधान मंत्री है इसलिए वहां की व्यवस्था को हम संचदी लोकतंतर की व्यवस्था भी कहते हैं और इसलिए मैंने बताई केनड़ा की विवस्था कहलाती है संशदी लोकतंत्र प्रणाली प्लस समवेधाने कर आज तंत्र यह हूई दूसरी प्रणाली तीसरा देश फ्रांस जिसका मैंने जिक्र किया और कहा कि भारत और फ्रांस दोनों में प्रधान मंत्री हैं पर दोनों की शक्तियां अलग अलग हैं फ्रांस की ओदे हम बात करें तो वहाँ की प्रणाली कहलाती है अर्ध अध्यक्ष आत्मक व्यवस्था अध्यक्ष शब्द का जिक्र हमने अमेरिका के संदर्म में भी किया था अमेरिका की प्रणाली कहलाती है अध्यक्ष आत्मक फ्रांस की कहलाती अर्ध अध्यक्षात्मक वहां का सिस्टेम कुछ अलग है इसमें राष्ट्रपती द्वारा नियुक्त प्रधान मंत्री एवं मंत्री रहते हैं राष्ट्रपती द्वारा नियुक्त प्रधान मंत्री एवं मंत्री और राष्ट्रपती का पद ऐसा है कि राष्ट्रपती हटा नहीं सकता ये जो प्रधान मंत्रिय हैं वो संसद के प्रति उत्तरदाई होते हैं तो इस प्रकार फ्रांस की व्यवस्था जो है वो एक तरीके से mixed है और इसलिए अर्ध, अध्धक, शात्मक, संसदी व्यवस्था हम कह सकते हैं एशिया महाद्वीप का एक देश जापान को देखें, वहां कौन सी व्यवस्था है वहां की व्यवस्था कहलाती है संसदी व्यवस्था प्रणाली के बात करें, तो संसदी व्यवस्था है जैसा कि भारत में है लेकिन कुछ माइने में वहां की व्यवस्था भारत से अलग है वहां देश का प्रधान राजा है राजा और था वंशानुगत राजा की मृत्य के बाद उसका बेटा उसकी मृत्य के बाद उसका बेटा ऐसी वंश दर वंश एक परिवार का व्यक्ति वहां का राजा होता है तो प्रधान कौन है वहां राजा है भारत में प्रधान कौन है राश्टपती है लेकिन वास्तविक रूप से प्रधान कौन है प्रधान मंत्री है जिसको हम अध्यन करेंगे पर ये समझ लीजे जापान की व्यवस्था संचदी होते हुए भी वहां का प्रधान राजा है और सरकार का प्रधान प्रधान मंत्री वैसे ही जैसे कि कैनडा में था राज्यका प्रदान कुईनर्दबैत सरकार का प्रदान प्रदानमंतरी ऐसी जापान में भी ये व्यवस्था है लेकिन संचदी व्यवस्था है दो अन्य देश और ये आपको ये बारहन बार इसलिए पताया जा रहा है कि आप समझें कि कितनी तरह के शाषन प्रणालिया प्रूस की अदि बात करें तो रूस की व्यफ्था कहलाती है अर्ध अध्यक्षात्मक अर्ध अध्यक्षात्मक जथा फ्रांस में था रूस का जो प्रधान है वह राश्ट्रपती होता है और राश्ट्रपती के द्वारा नियुक्त प्रधान मंत्री सरकार का प्रधान होता है इस प्रकार हम देखते हैं कि कई देशों में सरकार का मुख्या अलग और राश्ट का मुख्या अलग कहीं राष्ट का मुखिया राजारानी हैं, कहीं राष्ट का मुखिया राष्ट्रपती हैं, कहीं राष्ट का मुखिया प्रधान मंत्री हैं यहां रूस के मामले में प्रधान मंत्री सरकार का प्रधान है जिसकी नियुकती राष्ट्रपती करता है और इसलिए इसे अर्ध अध्यक शात्मक व्यवस्था कहते हैं अब अन्तिम बड़े राष्टों में महत्पूर्ण राष्टों में जामनी की व्यवस्था हम उनी राष्टों का चैन कर रहे हैं जहां लोक तांत्रिक व्यवस्था है उनी राश्टों का नाम मैंने यहां लिया है या उदाहरन दिये हैं जहां पर डिमोक्रैसी है जहां पर चुनावी पध्धती से शासन व्यवस्था चलाई जाती है जहां चुनाव होते हैं बहुदली चुनाव एक दली नहीं बहुदली चुनाव जामनी की बात करें तो जामनी में वहां की व्यास्था को हम संसदी व्यास्था कहेंगे लेकिन देश का प्रधान राश्ट्रपती और सरकार का प्रधान कहलाता है चांसलर देश का प्रधान कौन राश्ट्रपती और सरकार का प्रधान चांसलर एक तुरीके से चंस्टलर जो है वो समझ लिजे प्रधान मंत्री ही है तो सरकार का प्रधान चंस्टलर और देश का प्रधान राष्टिपती यह जामनी की व्यवस्था है इस तरह हमने विभिन देशों के राजनेतिक प्रणाली, राजनेतिक शास्तन व्यवस्था के प्रणालियों के नॉमिन क्लेचर को समझा क्या नाम दिये गए हैं ये समझने की कोशिश की और उसका सतही रूप से थोड़ा अध्यन भी कर लिया इन सब देशों में हम पाएंगे दो तरह की मोटी मोटी विवस्थाएं हैं लोकतांत्रिक देश हैं सब डेमाक्रेसी में विश्वास करते हैं एक तरीके से वैसे रूस जो है वह उस तरीके से डेमाक्रेटिक नहीं है जैसा वर्तमान में उसे माना जाता है लोकतंत्र की वह विवस्था वहां नहीं है जो वास्तों में लोकतंत्र कहलाती है क्योंकि वहां एक दली शासन है पर चुकि वहां चिनावी प्रक्रिया होती है इसलिए इसको भी शामिल किया गया अपने अध्यन के लिए तो कुल मिलाके हमने पाया कि जो छह साथ देशों का अध्यन किया इसमें या तो अध्यक शात्मक व्यवस्था है या संचदी व्यवस्था है अध्यक शात्मक व्यवस्था में अर्द अध्यक शात्मक को भी शामिल किया गया है पर दूसरी व्यवस्था जो कहलाती है वह संसदी है दोनों में क्या अंतर है थोड़ा इसको समझ ले मूल रूप से आधार भूत रूप से दोनों व्यवस्थाओं में बेसिक अंतर क्या है अध्यक्षात्मक व्यवस्था अर्थात जहां राश्ट्रपती, राज्य और सरकार दोनों का प्रधान हो जैसे अमेरिका में राज्य का भी प्रधान है और सरकार का भी प्रधान है राष्ट का भी मुखिया है और राष्ट को चलाने वाली सरकार का भी मुखिया है ठीक उसके विपरीत संसदी विवस्था में प्रधान मंत्री जो है वह सरकार का प्रधान होता है प्रधान मंत्री जो है वह सरकार का प्रधान मंत्री होता है या दूसरे शब्दों में कहें सरकार का प्रधान मंत्री होता है राश्ट्रपती नहीं कौन सी व्यवस्था में? संशदी व्यवस्था में दूसरा अंतर अध्यक्षात्मक प्रणाली में राश्पति बहुत ताकतवर होता है बहुत शक्तिशाली राश्पति का पद बहुत ही शक्तिशाली होता है जबकि संसदी व्यवस्था में वास्तविक शक्ति जो है वो प्रधान मंत्री और उसके मंत्री मंदल के पास होती है याने सरकार जो चलाता है प्रधान मंत्री सरकार के जो अंग है याने कारेपालिका के जो अंग है जिसमें मंत्र मंदल है उनके पास असली शक्ति रहता है कौन सी व्यवस्था में? संसदी व्यवस्था में अध्यक्ष आत्मक व्यवस्था में राष्टपती के पास सभी शक्तियां संसदी व्यवस्था में प्रधान मंत्री और मंत्र मंदल के सदस्यों के पास व्यवस्था प्रधान मंत्रियों और मंत्र मंदल के सदस्य जो हैं वे संसद के सदस्य होना अवश्यक है ये संसदी विवस्था की खासियत है जिस पर हम आगे पढ़ेंगे तीसरा और या इसके बारे में हम एक उदाहरन देख लें अध्यक्षात्मक प्रणाली की बात करें तो हमने कई उदाहरन देखे लेकिन मूल रूप से या सबसे ज़्यादा जो जानकार जिसके बारे में जानकारी रखते हैं वो है अमेरिका की अध्यक्षात्मक प्रणाली ब्रादिल की अध्यक्षात्मक प्रणाली ये अध्यक्षात्मिक प्रणाली का उधारन है संसिधी प्रणाली का जर्मनी जपैन इटैली ये उधारन हुए संसिधी प्रणाली के तो हमने ने समझा कि किस तरह मूल रूप से लोकतान्त्रिक देशों की शासन व्यवस्था या तो अध्यक शात्मक है या उसके आसपास है और या संसदी है या उसके आसपास है शेड हो सकता है अलग-अलग अध्यक शात्मक प्रणाली के भी कई रंग हो सकते हैं पर मूल रंग वही है ऐसी संसदी प्रणाली के भी कई रंग हो सकते हैं अलग-अलग शेड हो सकते हैं लेकिन मूल रंग वही है